Hello everyone, how are you? I hope you all are fine. तो आज हम इस वीडियो में संधि का सेकंड पार्ट पढ़ेंगे, व्यंजन संधि। स्वर संधि आपने लास्ट वीडियो में पढ़ ली थी। अब अगर जिस तरीके से मैं स्टेप टू स्टेप व्यंजन संधि को यहाँ एक्सप्लेन करने वाली हूँ, अगर आप भी उसी तरीके से स्टेप टू स्टेप चलेंगे तो I sure कि आपको सबसे बेस्ट संधि आएगी और आप व्यंजन संधि में कभी कोई डाउट नहीं रखेंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए व्यंजन संधि की डेफिनेशन क्या होती है। व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन आने से ध्वनि में जो परिवर्तन या विकार उत्पन्न होता है उसे हम क्या कहते हैं? व्यंजन संधि। मैं आपको एक बार रिवाइज करवा देती हूँ स्वर संधि की डेफिनेशन क्या था उसमें। स्वर के बाद स्वर आने से ध्वनि में जो विकार उत्पन्न होता है उसे हम क्या कह रहे थे? स्वर संधि। बात है यहाँ व्यंजन संधि की। व्यंजन के बाद यहाँ आपको स्वर भी मिल सकता है और व्यंजन भी मिल सकता है। मतलब ये फिक्स नहीं है कि व्यंजन के बाद आपको व्यंजन ही मिलेगा या व्यंजन के बाद आपको स्वर ही मिलेगा। चाहे वहां पर आपको व्यंजन भी मिल सकता है और स्वर भी। तो उससे ध्वनि में जो विकार अर्थात जो परिवर्तन होता है उसे हम क्या कहते हैं? व्यंजन संधि। तो मैं आपके सामने दो एग्जाम्पल देती हूँ, एक स्वर का और एक व्यंजन का। उनके थ्रू आप समझिए कि किस प्रकार से व्यंजन संधि होती है। उदाहरण देखिए हमारा सबसे पहले जगन्नाथ, ठीक है, इसका संधि विच्छेद क्या होगा? जगत प्लस नाथ, क्लियर, जगत प्लस नाथ। लेकिन अब ये हुआ किस तरीके से, इसकी संधि विच्छेद हमने किया किस तरीके से और ये सही है या नहीं, आप कैसे क्लियर करोगे? तो सबसे पहले देखिए यहां हमारा क्या है, तय व्यंजन है। तय किस में आता है? व्यंजन में, क्लियर है। और सामने क्या है? न, ये भी क्या है हमारा व्यंजन है। तो व्यंजन के बाद ये हमारा व्यंजन मिल गया, स्वर या व्यंजन यहां क्या मिल गया, ये भी व्यंजन। इनसे जो परिवर्तन हुआ, जो विकार उत्पन्न हुआ, एक रूल है व्यंजन संधि के अंदर कि यदि हमें किसी भी वर्ग का आगे क्या मिलता है, पहला वर्ण मिलता है और उसके बाद किसी भी वर्ग का पांचवा अक्षर मिलता है, पांचवा वर्ण मिलता है, तो पहले वाला वर्ण उसी वर्ग का पांचवा हो जाता है। तो तय का होता है पांचवा न, तो यहां चेंज क्या हुआ, न, क्लियर। और सिर्फ किसका, इस तय का ही चेंज होगा न, क्लियर। तो यहां क्या होगा, जय ग, तय का न चेंज हो गया इसलिए हम यहां लिखेंगे न।
प्लस नाथ। सेम उसी तरीके से न हमने यूज नहीं किया इसलिए न भी लिखेंगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? जय ग आधा न ना थ। आधा यहाँ क्यों लिखा? क्योंकि ये हलंत वाला है और उसके सामने क्या है? व्यंजन। और मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था कि जो व्यंजन होते हैं वो हमेशा स्वरों की सहायता से कंप्लीट होते हैं, लेकिन यहाँ आगे क्या है? व्यंजन, इसलिए ये कैसा रहेगा? अनकम्प्लीट रहेगा। क्लियर? सेकंड एग्जाम्पल देखिए, वागीश। क्या होगा संधि विच्छेद? वाक प्लस ईश। क्लियर? यहां क्या है? कै। क्या क्या है हमारा? व्यंजन है। कै के बाद क्या है? ई। ई क्या है? हमारा स्वर है। तो ये कै किसमें चेंज हो जाएगा? गै में। ये भी हम व्यंजन संधि में आगे एक रूल पढ़ने वाले हैं कि प्रथम वर्ग का किस तरीके से उसी वर्ग का तीसरे वर्ण में परिवर्तन होता है। तो कै अपने ही वर्ग के तीसरे वर्ण में परिवर्तन हो गया यहाँ पर, कै ख ग। क्लियर? यहाँ क्या है? वा बचा, क्योंकि कै का क्या हुआ है? ग। और ईश, क्योंकि ई का हमने यूज नहीं किया इसलिए ई भी लिखेंगे और श भी लिखेंगे। अब देखिए यहाँ वा ग यहाँ अनकम्प्लीट है और सामने ई स्वर है, तो ई किस में चला जाएगा? ग में, और क्या बन जाएगा? बड़ा ई है तो ग की बड़ी की मात्रा लग जाएगी और श का श, क्या बन गया? वागीश। तो इस तरीके से व्यंजन के बाद स्वर या व्यंजन आने से ध्वनि में जो परिवर्तन होता है उसे हम क्या कहते हैं? व्यंजन संधि कहते हैं। तो देखिए व्यंजन संधि का फर्स्ट नियम क्या कहता है? वर्ग के पहले वर्ण का तीसरे वर्ण में परिवर्तन। सबसे पहले तो आप मुझे ये बताइए कि हिंदी में कितने वर्ग होते हैं? हिंदी में वर्ग होते हैं पांच। एक होता है हमारा क वर्ग, एक होता है हमारा च वर्ग, एक होता है ट वर्ग, एक होता है त वर्ग और लास्ट होता है हमारा प वर्ग। तो हिंदी में कितने वर्ग होते हैं? हिंदी में होते हैं पांच वर्ग, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग। और प्रत्येक वर्ग में पांच पांच वर्ण होते हैं। कौन से? देखिए क वर्ग में पांच वर्ण कौन से होंगे? क, ख, ग, घ, ण। ऐसे च वर्ग में च, छ, ज, झ, ण।
ट वर्ग में ट, ठ, ड, ढ, ण। त वर्ग में त, थ, द, ध, न। प वर्ग में प, फ, ब, भ, म। क्लियर? तो हिंदी में होते हैं पांच वर्ग, प्रत्येक वर्ग में होते हैं पांच पांच वर्ण। और मैं आपको एक बात और बता दूं, ये सारे होते हैं हमारे स्पर्श व्यंजन। तो यदि आपसे कोई पूछे कि स्पर्श व्यंजन कौन से होते हैं, तो कैसे मैं तक होते हैं, इनकी संख्या कितनी होती है? 25, 25 होती है। तो इनके साथ ही आपका ये भी क्लियर हुआ, ये क्या है, सारे स्पर्श व्यंजन है। अब देखिए हमारे रूल क्या कहता है, वर्ग का पहला वर्ण, ये वर्ग हो गए, ये इनका क्या हो गए सारे, प्रत्येक वर्ग का पहला वर्ण हो गया। क्लियर? तीसरे वर्ण में परिवर्तन, इसका तीसरा वर्ण कौन सा है, क्या वर्ग का, पहला, दूसरा, तीसरा। तो ये प्रत्येक वर्ग का जो पहला वर्ण होगा वो अपने ही वर्ग के तीसरे वर्ण में चेंज हो जाएगा। कब? अब ये देखिए, यदि क च ट त प, ये क्या है, हमारा प्रत्येक वर्ग का पहला वर्ण है, के बाद कोई स्वर या वर्ग का तीसरा चौथा वर्ण आए, क्या कहते हैं हमारे स्ट्रक्चर कि इधर तो हमें क्या मिले, क च ट त प। क्लियर? इधर तो हमें क्या मिले, क च ट त प, और ये भी सारे कैसे होंगे, हलंत वाले होंगे, आधे होंगे, तभी तो ये व्यंजन होंगे। अगर हम इनको पूरा ही लिख देंगे तो इनमें से क्या होगा, स्वर की ध्वनि निकलेगी। ये यहाँ व्यंजन रहेंगे इसलिए सारे कैसे रहेंगे, हाफ रहेंगे। अब इसके बाद हमें क्या मिले, या तो हमें कोई स्वर मिले या किसी भी वर्ग का तीसरा चौथा वर्ण मिले, या फिर हमें मिले य र ल व है तीसरा, या किसी भी वर्ग का हमें तीसरा चौथा वर्ण मिले, या फिर मिले हमें य र ल व है, इनमें से कोई वर्ण मिले। ठीक है, जब हम संधि करेंगे तो इधर फर्स्ट में तो हमें इन पांचों में से कोई सा भी वर्ण मिल जाए और उसके बाद या स्वर मिले या तीसरा चौथा वर्ण मिले या र या र ल व है मिले, तो जो ये होंगे ये अपने ही वर्ग के तीसरे में चेंज हो जाएंगे। क्लियर? अब बात आती तीसरा चौथा वर्ण क्या होता है, आपको पता ही है। ये क्या वर्ग है, ये तीसरा हो गया तो तीसरा चौथा ग घ जय जय ड ढ द ध ब भ, ठीक है ना, ये सारे क्या हो गए, तीसरे चौथे वर्ण हो गए। क्लियर? देखिए आप, दिगंबर, इसका संधि विच्छेद होगा दिक प्लस अंबर, दिक प्लस अंबर। अगर आपको थोड़ा सा अनुमान लगाना हो कि ये दिगंबर का संधि विच्छेद क्या होगा तो आप यहाँ ये देख लीजिए क्या है, ग है। कौन से वर्ग का तीसरा है? ग वर्ग का। तो सीधी सी बात है, संधि विच्छेद क्या होगा? दिक प्लस अंबर। देखिए इधर क्या है, इधर ए है, और हमारी स्ट्रक्चर भी क्या कह रही थी, आगे तो क्या मिले, इनमें से कोई वर्ण मिले, एक मिल गया। उसके बाद या तो कोई स्वर मिले, ए क्या है, स्वर है, तो ये सिर्फ क अपने ही वर्ग के तीसरे में चेंज, पहला दूसरा तीसरा, तो क्या किसमें चेंज होगा, ग में। क्या यहाँ हलंत वाला है, इसलिए ग भी कैसा होगा, हलंत वाला ही होगा। तो देखिए यहाँ क्या बचा, दी, यहाँ ग, यहाँ अंबर, क्योंकि ए हमने यूज नहीं किया है, तो यहाँ लिख देंगे हम अंबर। क्या अब इनको मिला दीजिए, दी, ग अनकंप्लीट है, सामने ए क्या है, स्वर है, ग कैसा हो जाएगा, कंप्लीट, और क्या बन जाएगा, दिगंबर। क्लियर हुआ? अब सेकंड एग्जांपल देखिए, सद्गुण। अगर आप अनुमान लगा सकते हैं तो देखिए द कौन से वर्ग का है, तीसरा वर्ण, ते थे द, ते वर्ग का, तो संधि विच्छेद आप आसानी से कर सकते हैं। और क्या होगा, सत प्लस गुण, सत प्लस गुण। अब किस तरीके से आपने संधि विच्छेद की, ये हमारा सही है या नहीं है, इसकी देखिए आप कैसे पता करेंगे। इधर क्या है, तय है, इधर क्या है, ग है। क्लियर? यहां तय है और सामने ग, ग क्या है, व्यंजन है। तीसरा चौथा वर्ण, तो देखिए ग क्या तीसरा वर्ण है किसी वर्ग का, क्या वर्ग का, पहला दूसरा तीसरा, तो जो हमारी स्ट्रक्चर थी वो फॉलो हो रही है ना इस पे, तीसरा वर्ण आ गया ग, तो ये तय अपने ही वर्ग के तीसरे में, तय वर्ग ही है, पहला दूसरा तीसरा, तो तय किसमें चेंज हो जाएगा, द में, तय हलंत वाला इसलिए द भी हलंत वाला। यहां क्या होगा, स, यहां द, यहां गुण। आप देखिए स का स लिख देंगे, द अनकंप्लीट है, सामने ग व्यंजन, इसलिए द कैसा रहेगा, अनकंप्लीट रहेगा। यहां लीजिए द और गुण, सदगुण। क्लियर हुआ कि किस तरीके से वर्ग का पहला वर्ण अपने ही वर्ग के तीसरे वर्ण में चेंज हो जाता है।
तो अब सेकंड रूल देखिए, वर्ग के पहले वर्ण का पंचम वर्ण में परिवर्तन अर्थात पांचवें वर्ण में किस तरीके से होता है, कौन सी कंडीशन होती है ताकि वो अपने ही वर्ग का पांचवें वर्ण में परिवर्तन हो जाए। तो जब हमें वर्ग के पहले वर्ण के बाद कोई अनुनासिक वर्ण मिले, अनुनासिक कौन से वर्ण होते हैं, न या मैं मिले, तो जो पहला वर्ण होता है वो अपने ही वर्ग के पांचवें वर्ण में चेंज हो जाता है, परिवर्तन हो जाता है। वही वर्ग कितने होते हैं, पांच, प्रत्येक वर्ग में कितने कितने वर्ण होते हैं, पांच पांच वर्ण होते हैं। यहाँ बात है कि इधर तो हमें क्या मिले जब हम उसका संधि विच्छेद करें तो कै च ट त प में से कोई वर्ण मिले और उसके बाद हमें मिले कोई न या मैं, तो ये अपने ही वर्ग के पांचवें में चेंज हो जाते हैं। अगर क्या होगा तो ण में, च होगा तो ण में, ट होगा तो इसमें, त होगा तो इसमें, प होगा तो इसमें। क्लियर? एग्जाम्पल देखिए, सन्मार्ग, संधिच्छेद होगा इसका सत प्लस मार्ग। यहां कौन सा वर्ण है, तय वर्ग का पहला ही वर्ण है त, सामने क्या है, मैं, अनुनासिक वर्ण है न या मैं, तो ये तय अपने ही वर्ग के पांचवें में चेंज। देखिए ये तय वर्ग है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, तो ये तय किसमें चेंज होगा, न में। ये हलंत वाला इसलिए ये भी हलंत वाला। यहां देखिए स, यहां आएगा आपका न, यहां आएगा मार्ग, तो स न के सामने मैं व्यंजन इसलिए न अनकंप्लीट और मार्ग का मार्ग क्या हो गया, सन मार्ग। क्लियर? नेक्स्ट एग्जांपल देखिए, वांग में। अगर आपने ये अच्छे से समझ लिया है तो आप इसको अपने आप कर दोगे। ण किसका पांचवा है, क्या वर्ग का, यहीं से इसके संधिच्छेद कर दीजिए। वाक प्लस मैं, यहाँ क्या है सामने मैं है, क्या अपने ही पांचवें में चेंज, एक दो तीन चार पांच किया, ये हलंत वाला इसलिए ये भी हलंत वाला। यहाँ क्या बचा, वा, यहाँ आया ङ, यहाँ मैं और यहाँ ये। वा ग अनकम्प्लीट रहेगा क्योंकि सामने मैं व्यंजन है, इसलिए इसको लिख दीजिए अनकम्प्लीट ही, और मैं का मैं क्या बन गया, वांग में। क्लियर हुआ?
तो नेक्स्ट रूल, थर्ड रूल है हमारा, वो देखिए, तय संबंधी नियम। तय संबंधी क्या नियम है और कैसे तय संबंधी नियम के अकॉर्डिंग हम संधि विच्छेद करते हैं। तो इसका जो फर्स्ट है वो देखिए, यदि तय के बाद लय हो तो तय लय में चेंज हो जाता है, तय के बाद जय हो तो तय जय में चेंज हो जाता है, तय के बाद यदि ट या ड हो तो तय ट या ड में चेंज हो जाता है, और यदि तय के बाद च या छ हो तो तय च में चेंज हो जाता है। अब आपको बात एक याद ये रखनी है कि जो चेंज हो रहा है वो सारे हाफ है। क्यों? क्योंकि जो हमारा यहाँ तय वर्ण है ये सारे इसके बदले ही तो परिवर्तित हो रहे हैं ना, इसकी जगह पर ही आ रहे हैं। तो जब ये हाफ है तो ये सारे भी क्या होंगे, हमारे हाफ ही होंगे। क्लियर? अब देखिए एग्जाम्पल, उल्लेख, संधि विच्छेद होगा उत प्लस लेख, इधर तय है सामने ल है। मैंने आपसे अभी बताया यदि तय के बाद क्या हो, ल हो, तो तय किसमें चेंज हो जाता है, ल में। यहाँ तय है अनकंप्लीट है तो ल भी कैसा रहेगा, अनकंप्लीट। तय किसमें चेंज हुआ, ल में। यहाँ क्या बचा, उ, यहाँ ल, यहाँ लेख। क्लियर? तो यहाँ उ, ल के सामने ल है, ल व्यंजन है, इसलिए ये फर्स्ट वाला ल कैसा रहेगा, अनकंप्लीट, और लेख का लेख क्या हो गया, उल्लेख। क्लियर? तो ये बाकी जो एग्जाम्पल है सज्जन, उड्डयन, उच्चारण, ये आप खुद कीजिए और देखिए क्या आपको ये रूल समझ में आया तय संबंधी कि किसका किसमें परिवर्तन हो रहा है, कैसे हो रहा है, क्या आपका सही है या नहीं, ये हम इस तरीके से करके उसको चेक कर लेंगे। क्लियर कि रूल हमारा फॉलो हो रहा है या नहीं। अब सेकंड देखिए, तय के बाद यदि श हो तो तय का च, यानी कि जो ये तय होगा वो तो किसमें परिवर्तित हो जाएगा, च में, और श होगा वो किसमें परिवर्तित हो जाएगा, छ में। ये याद रखना। बाकी में तो देखो तय के बाद हमें लय मिला तो तय सिर्फ लय में चेंज हुआ, लय तो किसी में नहीं हुआ था। लेकिन यहाँ तय के बाद यदि श हो तो तय च, सॉरी तय च में चेंज हो जाता है और श किसमें हो जाता है, छ में। क्लियर? अब देखिए यहाँ एग्जाम्पल है हमारा उच्छिष्ट, तो संधिच्छेद क्या होगा इसका, उत प्लस शिष्ट, उत प्लस शिष्ट, इधर तय सामने श, तय किसमें चेंज होगा? च में। और श किसमें चेंज होगा? छ में। क्लियर? और क्या बन जाएगा हमारा? उच्छिष्ट। क्लियर? नेक्स्ट देखिए थर्ड, तय के बाद यदि है हो तो तय का तो द हो जाता है और है का हो जाता है ध। ये भी सेम हमारे सेकंड रूल की तरह ही है, दोनों ही परिवर्तित होंगे। इसमें तय होगा द में और है होगा ध में। किस तरीके से देखिए एग्जाम्पल, उद्धार संधि छेद होगा उत प्लस हार। जो ये वाला रूल है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें से काफी बार एग्जाम्पल पूछे जाते हैं काफी सारे एग्जाम में, तो आपको ये वाला तो अच्छे से ही क्लियर करना है। उत प्लस हार, इधर तय है हमारा, सामने है है, तय के बाद है मिला तो तय तो किसमें चेंज हुआ? द में। है किसमें चेंज हुआ हमारा? ध में। तय अनकंप्लीट है इसलिए हमने द भी कैसा रखा है? अनकंप्लीट। है हमारा कंप्लीट है इसलिए ध भी हमने क्या रखा है? कंप्लीट। क्लियर? उसके बाद देखिए यहां क्या बचेगा? छोटा उ, द, धा, रे। क्लियर? आपको एक बात और मैं बता दूं, जो इस तरीके के शब्द होते हैं ना, जो इसमें ये नीचे रहता है उसका मतलब वो तो कंप्लीट वर्ण है, वो तो पूरा है, और जो आपको पूरा दिखाई देता है वो होता है हाफ वर्ण। क्लियर? तो इसमें भी आप डाउट नहीं रखना, जो नीचे की साइड होता है वो तो हमारा होता है कंप्लीट वर्ण, और जो कंप्लीट दिखाई देता है वो होता है हमारा हाफ वर्ण। देख लीजिए आप, उद्धार ऐसे ही तो लिखेंगे तो द कैसा है हमारा अनकंप्लीट है और ध कैसा है कंप्लीट है। बाकी रूल हम पढ़ेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में। आज इस वीडियो में इतना ही काफी है। आप भी प्रैक्टिस कीजिए। Best of luck.